Hello everyone, class ninth mathematics chapter number two यानी Polynomials चल रहा था हमारा। एनसीईआरटी न्यू बुक की exercise 2.3 चल रही थी। क्वेश्चन नंबर टू तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब करते हैं question number three, find the value of k। यहाँ हमें k की वैल्यू पता करनी है। If x minus one is a factor of p x, अगर x minus one p x, p x का मतलब ये जो Polynomial दे रखा है, अगर x माइनस वन इस इक्वेशन का फैक्टर है तब हमें k की वैल्यू पता करनी है, ठीक है, in each of the following cases. तो पार्ट फर्स्ट देखते हैं। देखिए अब क्योंकि ये दे रखा है कि x माइनस वन इस इक्वेशन का या इस Polynomial का फैक्टर है, तो जाहिर सी बात है कि x माइनस वन को इक्वेट कर देंगे जीरो के और यहाँ से x की वैल्यू निकाल लेते हैं। x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन, ठीक है, माइनस वन उधर जाएगा तो जीरो प्लस वन यानी वन। अब x इक्वल टू वन यहाँ इस Polynomial में पुट करेंगे और k की वैल्यू निकल आएगी। और पुट करेंगे तो ध्यान रखिए आंसर इक्वल करेंगे किसके, जीरो के, ठीक है, आंसर इक्वल करेंगे किसके, जीरो के। तो x की वैल्यू वन यहाँ पुट कर देते हैं, तो वन का स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर, x का स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर प्लस x, x यानी वन प्लस k, ठीक है। अब क्योंकि ये फैक्टर था तो इक्वल में कितना आना चाहिए आंसर, जीरो, ठीक है। वन का square one, one plus one कितना आ जाएगा, two, two plus k equal to zero, ठीक है। k को ऐसे ही रखा, टू दूसरी तरफ जाएगा तो माइनस में पहुंच जाएगा, जीरो माइनस टू कितना आ जाएगा, माइनस टू। तो k की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पर, माइनस टू। तो हमने किया क्या इसमें, x माइनस वन इसका फैक्टर था तो x माइनस वन को हमने जीरो इक्वल किया, x की वैल्यू निकाली और इस इक्वेशन में यानी जो p x इक्वल टू था इस यहाँ पे यहाँ पर पुट कर दी। x की वैल्यू जैसे पुट करेंगे और इक्वेट करेंगे किसके, जीरो के, ठीक है। तो k की वैल्यू हमारी निकल गई। पार्ट सेकंड देखते हैं, यहाँ पर p x इक्वल टू ये Polynomial दे रखा है, यहाँ पर भी हमें सेम ऐसे ही करना है, जो x माइनस वन इसका फैक्टर है तो x minus one equal to क्या किया हमने, जीरो। x की वैल्यू कितनी आ गई, x की वैल्यू आ गई हमारी यहाँ पर वन, ठीक है। अब x की वैल्यू वन को यहाँ पुट करेंगे और आंसर आना चाहिए इक्वल में कितना, जीरो। तो हम यहाँ पुट कर देते हैं टू इंटू एक्स स्क्वायर यानी टू इंटू वन का स्क्वायर प्लस के एक्स यानी k into one plus root two और इक्वल में हम कर देंगे किसके, जीरो के, क्योंकि x माइनस वन इसका फैक्टर है तो x की जो वैल्यू वन आएगी वो यहाँ पुट करके आंसर आना चाहिए कितना, जीरो के इक्वल। तो टू इंटू वन का स्क्वायर टू ही रहेगा, ठीक है, plus k plus root two equal to zero. अब k को यहीं रहने देते हैं, बाकी की चीज़ हम दूसरी तरफ भेज देते हैं और साइन जाएगा उधर माइनस में। k को ऐसे लिखा इक्वल टू जीरो, या टू उधर जाएगा तो माइनस टू, रूट टू उधर जाएगा तो माइनस का रूट टू, ठीक है। तो आंसर कितना आ गया, जीरो तो हटा देंगे, minus two minus root two. तो ये आ गई के की वैल्यू। के की वैल्यू कितनी आ गई, minus two minus root two. ठीक है, इस तरह से पार्ट सेकंड हो गया खत्म। पार्ट थर्ड देखते हैं। पार्ट थर्ड करते हैं। देखिए यहाँ पर भी हम x minus one equal to zero करके x की वैल्यू निकाल के यहाँ पुट कर देंगे और इक्वल कर देंगे किसके, ज़ीरो के। तो देखिए x minus one equal to zero, x की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन, माइनस वन इधर जाएगा तो प्लस वन। तो x इक्वल टू वन यहाँ पुट करेंगे और इक्वल कर देंगे ज़ीरो के। क्यों? क्योंकि यहाँ दे रखा है, क्योंकि x माइनस वन इसका फैक्टर है। ठीक है, तो क्या आएगा के एक्स स्क्वायर, एक्स की वैल्यू वन यानी k इंटू वन का square minus root two into one क्योंकि यहाँ वन है, प्लस वन इक्वल किसके, ज़ीरो के। ठीक है, अब k इंटू वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर यानी one, k into one k, minus root two into one root two रहेगा, plus one equal to zero. तो k की वैल्यू कितनी आ जाएगी, देखिए माइनस रूट टू और प्लस वन इनको दूसरी तरफ भेज देंगे तो क्या आएगा इक्वल टू, ये माइनस रूट टू है दूसरी तरफ जाएगा इक्वल के, ये आएगा प्लस में, और यहाँ प्लस वन है इक्वल टू के पार जाएगा तो माइनस वन। ठीक है, प्लस जीरो हम लिखें ना लिखें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये के की वैल्यू आ गई। ठीक है, पार्ट फोर्थ देखते हैं। यहाँ पर पी एक्स इक्वल टू ये दे रखा है। अब यहाँ पर भी हम सेम ऐसे करेंगे, x माइनस वन को हम लिखेंगे ज़ीरो के, यानी x की वैल्यू आ गई वन, x माइनस वन इसका फैक्टर है तो x की वैल्यू वन पुट करने पे आंसर कितना आएगा ज़ीरो। तो क्या आएगा देखिए के एक्स स्क्वायर यानी k इंटू वन का स्क्वायर माइनस थ्री एक्स यानी थ्री इंटू वन माइनस का प्लस के इक्वल कितना आएगा ज़ीरो के। के इंटू वन का स्क्वायर के रहेगा, k into one k minus three plus k equal to zero. K और के देखो के है यहाँ भी के है तो कितना हो जाएगा टू के, और माइनस थ्री को दूसरी तरफ भेज देंगे तो जीरो प्लस थ्री यानी कि रहेगा थ्री। यहाँ से के की वैल्यू निकालेंगे तो के इक्वल टू कितना आएगा थ्री, और यहाँ मल्टीप्लाई में तो दूसरी तरफ जाएगा डिवाइड में, तो थ्री अपॉन टू। ठीक है, तो के की वैल्यू कितनी आ गई थ्री अपॉन टू। इस तरह से क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर के साथ। आई होप कि आपको इस समझ में आया होगा। Okay, thank you.